हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Saurav Classes। आज मैं जेपीएससी मुख्य परीक्षा के लिए प्राचीन भारतीय इतिहास से एक महत्वपूर्ण विषय अशोक की विदेश नीति, इस विषय को लेकर उपस्थित हुआ हूँ। ये हमारा ग्यारहवां टॉपिक है प्राचीन भारत के इतिहास से। तो चलिए शुरू करते हैं। अशोक के काल में विदेश नीतियों के निर्धारण में इस बात पर विशेष बल दिया जाता है कि अशोक के काल में भारत का विदेशी संबंध एक तरफा नहीं था, बल्कि दो तरफा था, क्योंकि हमें मेगास्थनीज के द्वारा ज्ञात होता है कि पाटलिपुत्र में विदेशियों की देखभाल के लिए एक विशेष समिति का गठन किया गया था। अशोक की विदेश नीति पर विदेश नीति का एक महत्वपूर्ण घटक धर्म का प्रचार भी था। अशोक की दृष्टि वस्तुपरक एवं यथार्थवादी थी और उसकी धम्म नीति शांति एवं सद्भावना की अवधारणा से प्रभावित थी। अशोक ने विदेशों में राजदूत भेजने के बजाय धर्मदूत भेजे। अशोक का उद्देश्य अन्य देशों में धर्म के प्रति रुचि पैदा करना था। कुछ इतिहासकारों का यह भी मानना है कि इसका उद्देश्य भारतीय विचारधारा के साथ भारतीय वस्तुओं का भी प्रचार था। अशोक के दूसरे एवं तेरहवें शिलालेख में पड़ोसी देशों की चर्चा की गई है। उसके तेरहवें शिलालेख ने में चर्चा की है कि उसने भेरी घोष छोड़कर धम्म घोष अपना लिया। अशोक ने अपने अभिलेख में धर्म विजय का दावा करता है और कहता है कि उसके प्रयास से पड़ोसी राज्यों में धम्म का प्रचार हो गया। उसके तेरहवें शिलालेख में पश्चिम के बहुत से पड़ोसी देशों की चर्चा की गई। इसी अभिलेख में पश्चिम में अशोक के साम्राज्य की सीमा निर्धारित होती है। इसमें ईरान का शासक एंटियोकस की चर्चा है और ईरान से भारत का संबंध इस बात से भी निर्धारित होता है कि ईरानी संस्कृति का प्रभाव भारत में देखा जाता है। उत्तर पश्चिम सहबाजगढ़ी और मनसेरा के अभिलेख में ब्राह्मी लिपि के बदले खरोष्ठी लिपि को अपनाया गया है। अशोक स्तंभ में ईरानी कला का प्रभाव माना जाता है। उसी तरह तक्षशिला से अरमाइक लिपि में एक अभिलेख प्राप्त हुआ है।
आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। ईरान के अतिरिक्त पश्चिम के अन्य राज्यों से भी अशोक के संबंध थे। उसके तेरहवें शिलालेख में मिस्र, मेसिडोनिया आदि से भी संबंधों का उल्लेख है, लेकिन इन राज्यों से अशोक के कैसे संबंध थे, इस पर व्यापक चर्चा नहीं की गई है। परंतु इतना स्पष्ट है कि अशोक ने इन देशों में अपनी धार्मिक धर्मदूत अवश्य भेजे थे। अशोक के पूर्व बिंदुसार के समय में भारत का पश्चिमी राज्यों से संपर्क था, क्योंकि हम जानते हैं कि बिंदुसार ने सीरिया के शासक एंटीओकस प्रथम से अंजीर, शराब और एक दार्शनिक की मांग की थी। किंतु अशोक के समय इन संबंधों का स्वरूप अवश्य बदल गया होगा। अब राजदूत के बदले धर्मदूत भेजे जाने लगे। पुराणों के अनुसार अशोक ने खोतान की यात्रा की। फिर अशोक का नेपाल से भी संबंध था, क्योंकि अशोक ने अपनी पुत्री चारुमती का विवाह नेपाल के शासक देवपाल से की थी। पूर्व में बंगाल तक उसके साम्राज्य का प्रसार था, क्योंकि बंगाल के ताम्रलिप्ति बंदरगाह से ही श्रीलंका के लिए जहाज़ खुलते थे और ऐसा माना जाता है कि अशोक ने अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को छोड़ने ताम्रलिप्ति बंदरगाह तक गया था। आगे देखें। अशोक के शिष्टमंडल का संभवतः दक्षिण में अधिक प्रभाव रहा, क्योंकि गवीमाथी, पालकी गुंडा, ब्रह्मागिरी, मास्की, येरागुड्डी, सिद्धपुर आदि क्षेत्रों में अशोक के अभिलेख प्राप्त होते हैं। ह्वेनसांग ने पांडे एवं चोल प्रदेश में एक एक स्तूप देखा था। अशोक के दूसरे शिलालेख से यह ज्ञात होता है कि अशोक ने इन क्षेत्रों में भी लोक कल्याणकारी कार्यों का विस्तार किया। इसी तरह अशोक की धार्मिक नीति का प्रभाव श्रीलंका पर भी पड़ा। राजकुमार महेंद्र की श्रीलंका यात्रा संभवतः प्रथम राजकीय संपर्क था, अशोक का प्रभाव भी श्रीलंका के शासक पर था। इस बात का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि श्रीलंका के शासक ने अशोक के प्रभाव में देवनाम प्रिय की उपाधि ली। इस तरह श्रीलंका का शासक तिस अशोक से बहुत प्रभावित था। इस प्रकार उपरोक्त विवरणों से हम पाते हैं कि अशोक की वैदेशिक नीति मूलतः धर्म प्रसार के उद्देश्य से प्रेरित थी, जिसकी पुष्टि हमें उसके विभिन्न देशों में प्राप्त शिलालेखों से ज्ञात होता है। इस प्रकार से हमारा यह विषय यही समाप्त होता है। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।